दोस्तों आदाब, नमस्कार। मैं आपके साथ हूँ अगले आधे घंटे और मैं अपने पसंदीदा शायर SahirLudhianwi के बारे में बात करूँगा। सिर्फ बात ही नहीं, आपको उनकी कुछ नज़में, गज़लें भी सुनाऊँगा। ये जो सीरीज है ये Anhad की तरफ से शुरुआत की गई है। एक नेक शुरुआत, नेक दिन हुई थी और आज मैं ही नहीं और तीन लोग आपसे बातचीत करेंगे अलग-अलग वक्तों पर। मैं ग्यारह बजे आपके साथ हूं, अशोक पांडे एक बजे आपके साथ होंगे, रजा हैदर तीन बजे आपके साथ होंगे और सैयदा ज़ैन साहिबा पांच बजे आपके साथ होंगी। हम अलग-अलग शायरों, कवियों के बारे में बात करेंगे, उनकी नज़्में गज़लें सुनाएंगे। हम ये चाहते हैं इस सीरीज के द्वारा अलग-अलग मुद्दों पर लगातार Anhad की तरफ से लोग आते रहें और आपसे बातचीत करते रहें। दोस्तों, अगर SahirLudhianwi की बात करें तो मेरी नस्ल, मेरे जमाने के नौजवान उनकी नज़मों, गज़लों, गीतों, गानों के ऊपर हमने परवरिश पाई है। हमारे जहन को उन्होंने छुआ है, दिलों को छुआ है और इसलिए वो एक अवामी शायर की हैसियत से आज़ादी के बाद बड़ी आ, शिद्दत के साथ उभरने वाले एक शायर थे। उन्होंने फिल्म इंडस्ट्री के ऊपर लगभग आधी सदी राज किया। बेहतरीन शायर, बेहतरीन कवि और बेहतरीन जहन। शायरी चाहे फिल्मों में की हो या उससे बाहर जो नज़में, गज़लें, गीत लिखे वो हों, कहीं भी ख्याल की कमजोरी SahirLudhianwi के अंदर नहीं पाई जाती। SahirLudhianwi एक ऐसा शायर है जिसने ख्यालों से पूरी की पूरी फिल्म इंडस्ट्री को, उसके गानों को लैस कर दिया था, इक्विप कर दिया था। अगर हम उनके गाने सुने या उनकी किताबें पढ़ें, दोनों में वो इंसान को ढालने की कोशिश कर रहे होते हैं।
वो ऐसा दौर था जब फिल्मों के अंदर गाने जो लिखे जाते थे वो शायरी के मेयार पर पूरे उतरते थे। कुछ भी लिख देना, कुछ भी गा देना, ये चलन उस वक्त नहीं था और इसलिए साहिर एक बड़े शायर की हैसियत से ही हमेशा फिल्म इंडस्ट्री के अंदर अपना कंट्रीब्यूशन देते रहे। साहिर के यहाँ एक खास बात यह थी कि फिल्म के अंदर जब हम देखते हैं तो गाने उनके लिखे हुए कहानी का एक हिस्सा होते हैं, कहानी का एक इंटीग्रल हिस्सा होते हैं जिसमें गानों को अलग नहीं किया जा सकता कहानी से। ऐसा नहीं है कि एकदम से कुछ भी गाना शुरू हो जाए और उसका कहानी से कोई ताल्लुक ना हो। ये एक बहुत बड़ी बात होती है किसी शायर के लिए, ये एक बहुत बड़ी बात होती है किसी ऐसे क्रिएटिव राइटर के लिए कि वो कहानी सुने और उसके हिसाब से गाना सिलेक्ट करे, चूज करे, लिखे या आ, वो आ, उसका हिस्सा बना दे। उनकी शायरी और उनके गानों को अलग नहीं किया जा सकता। इसलिए नहीं किया जा सकता कि उनके कुछ खास ख्याल थे। वो ऐसा नहीं था कि किसी भी तरह की चीज के ऊपर कुछ भी लिखने के लिए तैयार हो जाएं। वो अपने जो कमिटमेंट्स थे, जो उनके ख्यालात थे इस दुनिया के बारे में, इस समाज के बारे में, मोहब्बत हो यानी इश्किया शायरी हो या समाज के ऊपर बातचीत की बात हो, वो अपने ख्यालात से कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करते थे। ये भी शायर के लिए एक बड़ी बात होती है और ख़ास तौर से जब वो फिल्म इंडस्ट्री के लिए या लोगों के लिए गाने या गज़लें या गीत लिखने के लिए तैयार होता है। हमारे बहुत सारे शायर ऐसे हैं जो या तो मुशायरों में तालियां बजवाने के लिए बह जाते हैं और अपने ख्यालात से कॉम्प्रोमाइज कर लेते हैं, वो कुछ भी ऐसी चीज लिखने को तैयार हो जाते हैं जिस पर तालियां बजें। हमारे बहुत सारे ऐसे शायर हैं, कवि हैं, जो फिल्म इंडस्ट्री के लिए कुछ भी लिखने को तैयार हो जाते हैं, यानी पैसा कमाना मकसद हो जाता है। साहिर की जिंदगी का मकसद बेहतरीन शायरी करना था। उनकी शायरी पूरे हिंदुस्तान के शायरी के ट्रेडिशन की तराजू पर हमेशा पूरी उतरने वाली शायरी थी, चाहे वो गाने लिख रहे हों या वो आ, अपने लिए गजलें, किताब के लिए गजलें और गीत लिख रहे हैं।
यानी इससे कॉम्प्रोमाइज करना कि मैं अपने ख्यालात के, अपने जज्बात के खिलाफ जाकर के जो मांग है बाजार की उसके लिए कुछ भी लिखने को तैयार हूं, ऐसा नहीं था। मैं अक्सर एक और बात कहा करता हूं और वो ये कहा करता हूं कि SahirLudhianwi पहला ऐसा बड़ा शायर है जो परिभाषा का शायर है, जो डेफिनेशंस का शायर है। वो चीजों को कम से कम शब्दों में, कम से कम अल्फाज में वो परिभाषा दे रहा होता है। इसके कुछ उदाहरण ले लेते हैं। जैसे साहिर की एक नज्म की लाइनें हैं, जालिम को जो ना रोके वो शामिल है जुल्म में, कातिल को जो ना टोके वो कातिल के साथ है। हमारी पोजीशन, हम कहां खड़े हैं समाज के साथ, हम जालिम के साथ खड़े हैं या हम मजलूम के साथ खड़े हैं, इससे ज्यादा खूबसूरत डेफिनेशन कम से कम मुझे नहीं मिली है कि आप कहां खड़े हैं समाज को लेकर के, आप समाज की वैल्यूज को लेकर के कहां खड़े हुए हैं। ये लाइनें बता रही हैं कि अगर आप जालिम के साथ, जालिम को रोकने के लिए तैयार नहीं हैं, अगर आप कातिल को रोकने के लिए तैयार नहीं हैं, तो फिर आप उसके साथ खड़े हुए हैं। आपको यह नहीं माना जा सकता कि आप न्यूट्रल हैं, आपका कोई लेना देना नहीं है इस बात से। एक और नज्म है उनकी, मादाम, लंबी नज्म है। आ, इसमें आप बेवजह परेशान सी क्यों हैं मादाम, लोग कहते हैं तो फिर ठीक ही कहते होंगे, इस तरह से शुरू होती है। इसका एक बंद है जो कह रहा है, नूर सरमाया से है रूह तमद्दुन की जिला। सरमाए पूंजी की रोशनी, नूर सरमाया पूंजी की रोशनी को कहते हैं। रूह तमद्दुन की जिला, तमद्दुन कहते हैं तहजीब को और जिला कहते हैं जिंदगी को। पूरी तहजीब की जो जिंदगी है वो सरमाए की रोशनी से है। नूर सरमाया से है रूह तमद्दुन की जिला, हम जहां हैं वहां तहजीब नहीं पल सकती। मुफलिसी, गरीबी, मुफलिसी हिस्से लताफत को मिटा देती है। जो फाइनर इंस्टिंक्ट्स होती हैं उनको गरीबी खत्म कर देती है। ये लाइन कह रही है, मुफलिसी हिस्से लताफत को मिटा देती है, भूख आदाब के सांचों में नहीं ढल सकती। आप भूखे आदमी से ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि वो सारे आदाब के साथ, सारी सभ्यता के साथ वो खाने को खाएगा। जो भूखा है और बहुत दिन से भूखा है वो फिर सारे एटिकेट्स का ख्याल नहीं रख सकता। फिर से सुनिए इस बंद को, नूर सरमाया से है रूह तमद्दुन की जिला, हम जहाँ हैं वहाँ तहजीब नहीं पल सकती, मुफलिसी हिस्से लताफत को मिटा देती है, भूख आदाब के सांचों में नहीं ढल सकती। ये डेफिनेशन है पूरी की पूरी तहजीब की, पूरी की पूरी सभ्यता की एक डेफिनेशन दे रहे हैं। और साथ ही उसके अंदर जो समाज, समाज के अंदर भूख है लोगों में, उनकी भी उसकी भी डेफिनेशन दे रहे हैं, उसकी भी परिभाषा दे रहे हैं। इसी तरह से एक गजल है, उसके कई शेर इस तरह की डेफिनेशन देते हैं, जैसे फन जो नादार तक नहीं पहुँचा, अभी मेयार तक नहीं पहुँचा। फन कहते हैं कला को, नादार कहते हैं गरीब को। अगर कोई ऐसा फन है जो गरीब तक नहीं पहुँच पा रहा, अगर कोई ऐसा फन है जो अवाम तक नहीं पहुँच रहा, वो कच्चा फन है, वो अभी तक अपनी मेराज पर, अपने मेयार पर नहीं पहुँच पाया है। वो लोअर लेवल का फन है जो अवाम तक नहीं पहुँच रहा। ये एक परिभाषा है फन की, कला की, लिटरेचर की, जो कुछ हम गजलें, नज़में, कहानियाँ वगैरह पढ़ते हैं, उनकी डेफिनेशन दे रहे हैं साहिर। इसी तरह से इनकलाब की डेफिनेशन है, रेवोल्यूशन की डेफिनेशन दे रहे हैं साहिर। इनकलाबाते दहर की बुनियाद हक जो हकदार तक नहीं पहुँचा। सारे के सारे इनकलाब, उनकी बुनियाद ही ये होती है कि जब हकदार जो है उस तक हक ना पहुँचे अगर, तो वो इनकलाब बन करके कभी ना कभी फट के समाज को तब्दील कर देता है। वो आ, समाज जो कि ऑपरेसिव हो, जो कि दमनकारी हो। इसी तरह से आ, इसी गजल का एक शेर है, वो मसीहा नफस नहीं जिसका सिलसिलादार तक नहीं पहुँचा। वो रेवोल्यूशनरी हो ही नहीं सकता जो कुर्बानियाँ देने के लिए पूरी तरह से तैयार ना हो। सिर्फ बातों में इनकलाब नहीं लाया जा सकता। जालिम की डेफिनेशन दे रहे हैं, जालिम की परिभाषा दे रहे हैं। जालिम की कोई जात, न मजहब, न कोई कौम। जालिम के भी गुनाह है, तारीख है, जमाना है। ये सोचना और इतने कम अल्फाज में चीजों को लिख देना, ये सिर्फ और सिर्फ साहिर के यहाँ हमको इतने बड़े लेवल के ऊपर मिलता है। एक और आ, बहुत खूबसूरत नज्म है उनकी। उन्होंने जंग के खिलाफ नज़में लिखी हैं और कई नज़में लिखी हैं। यानी मैं जिस तरह से कह रहा था कि अपने उसूलों से कॉम्प्रोमाइज करना साहिर ने नहीं सीखा था। साफ लहजे, साफ अल्फाज में वो अपने उसूल की बात सबके सामने बिना डरे हुए, बिना किसी आ, लाग लपेट के सही अल्फाज में रख दिया करते थे। दिल से उतरे, दिल तक पहुँचे वाला शायर था SahirLudhianwi। ये नज्म ज्यादातर लोगों ने पढ़ी, सुनी या कहीं ना कहीं किसी तरह से इसके करीब जरूर आए होंगे। इसकी आखिरी लाइनें बहुत खूबसूरत हैं। टैंक आगे बढ़े के पीछे हटें, कोख धरती की बांझ होती है। टैंक आगे बढ़े के पीछे हटें, कोख धरती की बांझ होती है। फतेह का जश्न हो कि हार का सोग, जिंदगी मैयतों पे रोती है। जंग के अंदर जीत या हार दोनों का मतलब एक ही होता है। आप जीत की खुशियाँ भी इंसानों की लाशों के ऊपर मनाते हैं और हार का सोग भी इंसानों की लाशों पे मनाया जाता है। इसलिए जंग के खिलाफ होना जरूरी है। जंग को किसी भी तरह का जस्टिफिकेशन दिया जाए, जंग एक्सेप्टेबल नहीं है SahirLudhianwi को। और ये डेफिनेशन है, ये परिभाषा है किसी भी जंग की कि उसमें टैंक या तो आगे बढ़ते हैं या पीछे हटते हैं, दोनों बातें एक जैसी हैं, बराबर हैं। और हार हो जाए और जीत हो जाए, दोनों चीजें बराबर हैं। सिर्फ लाशें होती हैं, सिर्फ जले हुए घर होते हैं, उजड़े हुए किसानों के खेत होते हैं, इंसानियत रोती है। इसके अलावा जंग हमें कुछ और दे ही नहीं सकती। ये हैं SahirLudhianwi और लगातार ये डेफिनेशंस की बात अपनी शायरी के जरिए लोगों तक पहुँचाने की कोशिश में लगे रहते हैं पूरी जिंदगी। SahirLudhianwi ने बहुत खूबसूरत इश्किया शायरी की है। मैं ज्यादा बात इश्किया शायरी के बारे में नहीं करूँगा, हम में से ज्यादातर लोग जानते हैं उनकी इश्किया शायरी को गानों के जरिए से या फिर उनकी किताबों के जरिए से। लेकिन एक बात बहुत खूबसूरत है SahirLudhianwi की, उनका इंसान से इश्क और उनका नेचर से इश्क, जो कुछ उनके आसपास है, इन दोनों चीजों में एक ऐसा गहरा ताल्लुक दिखाई देता है साहिर के यहाँ। आप उनका कोई भी गाना उठा करके देखें, वहाँ नेचर के डिस्क्रिप्शन से वो सीधे पहुँचते हैं पर्सनल इश्क तक। जो इनफिरादी इश्क होता है वो और जो नेचर से इश्क होता है, उन दोनों के बीच का इतना गहरा ताल्लुक किसी और शायर के यहाँ हमें दिखाई नहीं देता है। उनकी मशहूर नज्म है परछाइयां, शायद मैं बाद में आपको कुछ हिस्से इसके सुनाऊं, लेकिन ये आ, देखें किस तरह से शुरू होती है। जवान रात के सीने पे दूधिया आंचल, मचल रहा है किसी ख्वाब मरमरी की तरह। वो नेचर की बात कर रहे हैं, क्या माहौल है आसपास, क्या खूबसूरती है। जवान रात के सीने पे दूधिया आंचल, मचल रहा है किसी ख्वाब मरमरी की तरह। हसीन फूल, हसी पत्तियाँ, हसी शाखें लचक रही हैं किसी जिस्म नाज़नी की तरह। हसीन फूल, हसी पत्तियाँ, हसी शाखें, ये क्या कर रही हैं? लचक रही हैं किसी जिस्म नाज़नी की तरह, एक खूबसूरत आ, आ, महिला के जिस्म की तरह से आ, लचक रही हैं। ये जो संबंध है, ये ये अगर आप कोई भी गाना उठा करके देखेंगे साहिर का, आपको हमेशा SahirLudhianwi की जगह के यहाँ यही चीज दिखाई देगी। आ, मैं ये समझता हूँ कि SahirLudhianwi अपने दौर के सिर्फ बड़े शायर नहीं हैं, बल्कि अपने दौर में इंसानों की, देशवासियों की शख्सियत ढालने का भी जिम्मा साहिर ने अपने हाथों में ले लिया था। और इसलिए हमारे जहन को, हमारे दिल को, हमारी सोच को और हमारी पूरी की पूरी शख्सियत को ढालने में SahirLudhianwi का एक बड़ा हाथ है। मैं ये नहीं कह रहा कि औरों का हाथ नहीं है, बहुत सारे लोगों का हाथ है इस शख्सियत को ढालने में। हमारे पॉलिटिकल लीडर्स का है, हमारे राइटर्स का है, हमारे पोइट्स का है, हमारे आर्टिस्ट का है, हमारे फिल्म मेकर्स का है। उन सबने मिल के हमारे देश की इस शख्सियत को ढाला है, इस देश की पहचान को ढाला है, हमारी अपनी इंडिविजुअल पहचान को ढाला है, हमारी सोचने की ताकत को इन्होंने बल दिया है। लेकिन SahirLudhianwi का भी इसमें कम बड़ा हाथ दिखाई नहीं देता। SahirLudhianwi की अब कुछ नज़में ले लेते हैं, गज़लें ले लेते हैं, देखते हैं कि आपको कौन सी पसंद आती हैं। SahirLudhianwi ने अपने जमाने में जब भी कोई बड़ी बात हुई, जब भी कोई बड़ा हादसा हुआ, जब भी कुछ ऐसा हुआ जो दुनिया ने जिसको हिला करके, दुनिया जिस हादसे ने दुनिया को हिला करके रख दिया, SahirLudhianwi ने हमेशा उसके ऊपर रिएक्ट किया है, चाहे वो मुल्क के अंदर हो, चाहे वो मुल्क के बाहर हो। आ, ये एक पितरस लुमुम्बा के कत्ल के ऊपर बहुत खूबसूरत नज्म है, बहुत शायद गुस्से में लिखी हुई नज्म है। कहीं कहीं पर मुश्किल अल्फाज हैं, लेकिन ये याद बहुत की जाती है। जुल्म फिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है, खून फिर खून है, टपकेगा तो जम जाएगा। खाक सहरा पे जमे या कफे कातिल पे जमे, फर्क इंसाफ पे या पाए सलासिल पे जमे, तेग बेदाद पे या लाशे बिस्मिल पे जमे, खून फिर खून है, टपकेगा तो जम जाएगा। लाख छुप छुप के कोई बैठे कमी गाहों में, खून खुद देता है जल्लादों के मस्कन का सुराग। साजिशें लाख उड़ाती रहें जुल्मत के नकाब, साजिशें लाख उड़ाती रहें जुल्मत के नकाब, लेके हर बूंद निकलती है हथेली पे चिराग। जुल्म की किस्मते नाकारो रुसवा से कहो, जब्र की हिकमते पुरकार के ईमा से कहो, महमिले मजलिसे अकवाम की लैला से कहो। ये उन्होंने बेहद खूबसूरत ट्रांसलेशन किया है यूनाइटेड नेशंस का उर्दू जबान में। महमिले मजलिस अकवाम, मजलिस अकवाम कहते हैं यूनाइटेड नेशंस को। ये बहुत खूबसूरत ट्रांसलेशन है और शायद पहली बार किया गया था। महमिले मजलिस अकवाम की लैला से कहो, खून दीवाना है दामन पे लपक सकता है, शोले तुंद है खिरमन पे लपक सकता है। अब थोड़ा आसान है। आ, तुमने जिस खून को मक्तल में दबाना जा, आज वो कूचो बाजार में आ निकला है, कहीं शोला कहीं नारा कहीं पत्थर बनकर। खून चलता है तो रुकता नहीं संगीनों से, खून चलता है तो रुकता नहीं संगीनों से, सर उठाता है तो दबता नहीं आईनों से। जुल्म की जात ही क्या, जुल्म की औकात ही क्या। अब जो ये खून बहा है उसकी डेफिनेशन फिर से साहिर के यहां मौजूद है। क्या डेफिनेशन है? जुल्म बस जुल्म है आगाज से अंजाम तलक, खून फिर खून है, सौ शक्ल बदल सकता है। ऐसी शक्लें कि मिटाओ तो मिटाए न बने, ऐसे शोले के बुझाओ तो बुझाए न बने, ऐसे नारे के दबाओ तो दबाए न बने। ये है SahirLudhianwi और उनकी शख्सियत में डूबी हुई एक नज्म जो दिमाग को भी छू रही है और दिल को भी उसी तरह से छू रही है। और इसके साथ साथ उर्दू ट्रेडिशन, हमारे देश की जो लिखने की कला है हमारे देश में, उसके तराजू पर पूरी उतरती हुई नज्म।
SahirLudhianwi, अ, जाहिर है कि, अ, मैं कह चुका है कि ऐसी शख्सियत थे जिन्होंने हमारे समाज को ढाला, इसलिए वो एक जगह कह रहे हैं, अ, जब हिंदुस्तान और पाकिस्तान की जंग होती है तो उस वक्त, अ, ये नज्म लिखते हैं, और उस वक्त जब, अ, नेशनलिज्म पूरे उफान पर हो तो ये कहना कि जंग टलती रहे तो बेहतर है, बड़ा, अ, मुश्किल काम हो जाता है किसी शायर के लिए। लेकिन बिल्कुल निडर हमारा शायर सही बात को बहुत खराब वक्त में पूरी शिद्दत के साथ अवाम के सामने रख रहा है, और वो कह रहा है खून अपना हो या पराया हो। जब हम किसी को दुश्मन ठहरा देते हैं तो अपने और पराये के खून में फर्क करना शुरू कर देते हैं। हम कहना शुरू कर देते हैं कि उस देश को तबाह कर दो, खत्म कर दो, उजाड़ दो, उसको तहस नहस कर दो। पर शायर क्या कह रहा है? खून अपना हो या पराया हो, नस्ल आदम का खून है आखिर। खून अपना हो या पराया हो, नस्ल आदम का खून है आखिर। जंग मशरिक में हो या मगरिब में, जंग मशरिक में हो या मगरिब में, अमन आलम का खून है आखिर। बम घरों पर गिरे कि सरहद पर, बम घरों पर गिरे कि सरहद पर, रूह तामीर जख्म खाती है। आत्मा पूरी की पूरी जो डेवलपमेंट की आत्मा है उसको ठेस पहुंचती है, और हम खुद और हमारा दुश्मन दोनों कितना पीछे हो जाते हैं डेवलपमेंट के ग्राफ के ऊपर, इसकी बात कर रहे हैं साहिर। ये भी जंग की डेफिनेशन का एक हिस्सा है। बम घरों पर गिरे के सरहद पर, रूह तामीर जख्म खाती है, खेत अपने जलें के औरों के, जीस्त फाकों पे तिल मिलाती है। जीस्त फाकों से तिल मिलाती है, जिंदगी फाकों से यानी भूख से तिल मिलाती है। टैंक आगे बढ़े के पीछे हटें, कोख धरती की बांझ होती है। फतेह का जश्न हो कि हार का सोग, जिंदगी मैयतों पे रोती है। जंग तो खुद ही एक मसला है, जंग क्या मसलों का हल देगी। ऐसे वक्त के ऊपर जब दोनों देश इस बात पे उतारू हो जाएं कि अब सिर्फ जंग ही एक तरीका बचा है हल निकालने का, सॉल्यूशन का, एक दूसरे को तहस नहस कर देना ही अब मकसद बचा है और वही हमको आगे ले जा सकता है, तब SahirLudhianwi एक चट्टान की तरह खड़ा हुआ ये कह रहा है कि जंग तो खुद ही एक मसला है, जंग क्या मसलों का हल देगी, आग और खून आज बख्शेगी, भूख और एहतियाज कल देगी, इसलिए ए शरीफ इंसान। ये आखिरी बंद है। इसलिए ए शरीफ इंसानों, जंग टलती रहे तो बेहतर है, आप और हम सभी के आँगन में शम्मा जलती रहे तो बेहतर है। ये खास तौर से नज्म उन लोगों के लिए जो जंग खोर हैं, जो पूरी दुनिया को तहस नहस कर देना चाहते हैं और हर इंसान को ये यकीन दिलाने की कोशिश करते हैं कि जंग के बाद सब कुछ हल हो जाएगा, जंग के बाद सब कुछ बेहतर हो जाएगा और अभी जो बुरे हालात हैं उनको जंग के बिना खत्म नहीं किया जा सकता, उनसे बेहतर हालात की तरफ हम जंग के बिना नहीं जा सकते। ये आर्ग्यूमेंट दिया जाता है लगातार उनकी तरफ से जो इस देश, इस इस धरती के ऊपर लगातार जंग चाहते हैं, कभी एक मुल्क में, कभी दूसरे मुल्क में। साहिर इसी ख्याल को आगे चलकर एक दूसरी नज्म में ज्यादा डेवलप करते हैं और यह भी बेहद खूबसूरत नज्म है जंग के खिलाफ। आ, सुने, बरतरी के सबूत की खातिर अपने को बड़ा बताने की सबूत अगर देना है आपको, तब साहिर पूछ रहे हैं कि बड़ा अपने को बताना है, मजबूत बताना है, दुनिया के ऊपर कब्जा करने वाला बताना है, तो उसमें क्या चीजें छुपी हुई हैं। बरतरी के सबूत की खातिर खून बहाना ही क्या जरूरी है। घर की तारीकियाँ, तारीकियाँ कहते हैं अंधेरा, अंधेरे को, घर की तारीकियाँ मिटाने को घर चलाना ही क्या जरूरी है। जंग के और भी तो मैदान हैं, सिर्फ मैदान कुछ तो खून ही नहीं। आ, कुछ तो खून का मतलब होता है लड़ाई, मारधार, मारकाट और खून बहाना। जंग के और भी तो मैदान हैं, सिर्फ मैदान कुछ तो खून ही नहीं, हासिले जिंदगी खिरद भी है, हासिले जिंदगी जुनू ही नहीं। हमारी जिंदगी का हासिल, हमारी जिंदगी का मकसद, हमारी जिंदगी का निचोड़ जो अक्ल है, जो बेहतर सोच है, वो होना चाहिए, न कि हमेशा जुनून हो उसके अंदर, हमेशा वहशत हो, हमेशा एग्रेसिवनेस हो। हासिल ज़िंदगी खिरत भी है, हासिल ज़िंदगी जुनू ही नहीं। आओ इस तीरा बख्त दुनिया को, ऐसी दुनिया जिस जिसमें अंधेरा छाया हुआ है। आओ इस तीरा बख्त दुनिया में फ़िक्र की रोशनी को आम करें, अमन को जिनसे तकवीत पहुँचे, ऐसी जंगों का एहतमाम करें। अगर जंग ही लड़नी है तो अमन के लिए जंग लड़नी चाहिए। अमन को जिनसे तकवीत, मजबूती, तकवीत कहते हैं मजबूती को, अमन को जिनसे तकवीत पहुँचे, ऐसी जंगों का एहतमाम करें। जंग वहशत से, बरबरीयत से, अमन तहजीब और इर्तका के लिए। इर्तका कहते हैं डेवलपमेंट को, तहजीब कहते हैं सभ्यता को। जंग वहशत से, बरबरीयत से, अमन तहजीब और इर्तका के लिए जंग मर्ग आफरी सियासत से, ऐसी सियासत जो मौत को प्रेफरेंस दे ज़िंदगी के ऊपर, ऐसी राजनीति जो मौत की राजनीति हो, आ, उसके बारे में बात कर रहे हैं। जंग मर्ग आफरी सियासत से अमन इंसान की बका के लिए, अमन इंसान की हिफाजत के लिए, अमन इंसान की बका के लिए जंग इफलास से, गरीबी से, जंग इफलास और गुलामी से, अमन बेहतर निज़ाम की खातिर, जंग भटकी हुई क़यादत से, लीडरशिप जो भटक गई है उसकी बात कर रहे हैं। जंग भटकी हुई क़यादत से अमन बेबस अवाम की खातिर, जंग सरमाए के, कैपिटल के, सरमायादारी निज़ाम के, जंग सरमाए के तसल्लुत से अमन जमहूर की खुशी के लिए, डेमोक्रेसी लोकतंत्र की खुशी के लिए, जंग सरमाए के तसल्लुत से अमन जमहूर की डोमिनेंस, तसल, तसल्लुत कहते हैं डोमिनेंस को, जंग सरमाए के तसल्लुत से अमन जमहूर की खुशी के लिए, जंग जंगों के फलसफे के खिलाफ। आखिरी लाइनें सुनिए, बेहतरीन लाइनें। अगर जंग ही लड़नी है तो जंग की फिलॉसफी के खिलाफ लड़नी होगी हमें। जंग जंगों के फलसफे के खिलाफ, अमन पुरअमन जिंदगी के लिए। ये हैं SahirLudhianwi, जो दिल से निकले बात तो दिल में उतर जाती है। एक के बाद एक नज़में पढ़ते जाओ तो लगता है कि SahirLudhianwi आपके साथ बैठे हुए हैं, आपसे बातचीत कर रहे हैं, आपको समझा रहे हैं, आपसे कह रहे हैं कि इस दुनिया में अगर बेहतर इंसान बनना है तो किन-किन चीजों का ख्याल रखना होगा और किन-किन चीजों से बचने की जरूरत होगी। हमारे यहाँ शराबबंदी का बहुत शोर उठा। देखिए शायर शराबबंदी के बारे में क्या कहता है।
शराब बंद करो, अब यही बुराई कि जिससे मुल्क की इज्जत पे फर्क आता है। शराब बंद करो, अब यही बुराई है कि जिससे मुल्क की इज्जत पे फर्क आता है। फसाद बंद हुआ, लूट मार बंद हुई, हर एक रस्म जो थी नागवार बंद हुई, मकान बन गए बेघर भिखारियों के लिए, लिबास सिल गए नंगी कुंवारियों के लिए, वतन में खैर है बेरोजगार कोई नहीं, वो मुंसिफी है कि शिकवा गुजार कोई नहीं। इतनी, इतना इंसाफ होने लगा है कि अब किसी को कोई शिकायत नहीं रही है। वतन में खैर है बेरोजगार कोई नहीं, वो मुंसिफी है कि शिकवा गुजार कोई नहीं। कोई मरीज तरसता नहीं दवा के लिए, कोई ज़ईफ भटकता नहीं असा के लिए। सितम का गम का जहालत का दौर खत्म हुआ, बुलंद पस्त मशीयत का दौर खत्म हुआ। तमीज बंदे तमीज बंदा ओ आका मिटी सब एक हुए, वजीर खादिम मिल्लत हुए। हमारे जो मिनिस्टर्स हैं वो जनता के सेवक बन गए हैं और रईस जितने भी हैं वो नेक हुए। तमीज बंदा ओ आका मिटी सब एक हुए, वजीर खादिम मिल्लत, वजीर खादिम मिल्लत रईस नेक हुए। शराब बंद करो, अब यही बुराई है कि जिससे मुल्क की इज्जत पे फर्क आता है। और इसी आ, सीरीज में आखिरी नज्म मैं पेश कर रहा हूं गालिब के ऊपर, गालिब का जश्न जो मनाया गया था उसके ऊपर यह है। इक्कीस बरस गुजरे आज़ादी कामिल को, तब जाके कहीं हमको गालिब का ख्याल आया, तुरबत है कहाँ उसकी, मस्कन था कहाँ उसका। अब अपने परागंदा जहनों में सवाल आया, सौ साल से जो तुरबत, कब्र की बात हो रही है, सौ साल से जो तुरबत चादर को तरसती थी, अब उस पे अकीदत के फूलों की नुमाइश है। उर्दू के ताल्लुक से कुछ भेद नहीं खुलता, ये जश्न ये हंगामा अकीदत है कि साजिश है। जिन शहरों में गूंजी थी गालिब की नवा बरसों, उन शहरों में अब उर्दू बेनामो निशा ठहरी। आजादी कामिल का ऐलान हुआ जिस दिन, मातूब जबां ठहरी, गद्दार जबां ठहरी। जिस अहद सियासत ने ये जिंदा जबां कुचली, उस अहद सियासत को मरहूमों का गम क्यों हो। गालिब जिसे कहते हैं उर्दू का ही शायर था, उर्दू पे सितम ढाकर गालिब पे करम क्यों है। ये जश्न ये हंगामा दिलचस्प खिलौने हैं, लोग, कुछ लोगों की कोशिश है कुछ लोग बहल जाएं, जो वादे फरदा पर अब टल नहीं सकते हैं, मुमकिन है कि कुछ अरसा इस जश्न पे टल जाएं। ये जश्न मुबारक हो, पर यह भी सदाकत है, हम लोग हकीकत के एहसास से आरी हैं। गांधी हो के गालिब हो, इंसाफ की नजरों में हम दोनों के कातिल हैं, दोनों के पुजारी हैं। आखिर में ये मांग आ रही है कि मैं परछाइयों के कुछ हिस्से सुनाऊं आपको। आ, जितना याद है उतना सुनाने की कोशिश करता हूं आपको। जवान रात के सीने पे दूधिया आंचल, परछाइयां शायद जितनी नज़में, जितनी कहानियां, जितनी गज़लें मैंने एंटी वॉर पढ़ी हैं या सुनी हैं, जितनी फिल्में देखी हैं, बहुत खूबसूरत फिल्में हैं एंटी वॉर, जंग के खिलाफ, युद्ध के खिलाफ। लेकिन ये नज्म जो है ये आ, मेरी सोच का, मेरी जिंदगी का हिस्सा बहुत बचपन में बन गई थी। मैंने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के मुशायरे में Sahir Ludhianwi को ये नज्म पढ़ते सुना था और इस नज्म के कुछ हिस्से याद हो गए थे, बाद में पूरी नज्म याद हो गई थी। अब जाहिर है कि उम्र हो गई तो सारी नज्म याद नहीं है, और ये बहुत लंबी नज्म है, बहुत खूबसूरत नज्म है। और इसके बारे में लोगों ने एक खास बात कही है इस नज्म के बारे में कि फिल्मों में के अंदर तो फ्लैशबैक हुआ करता था, ये पहली नज्म है जिसमें फ्लैशबैक पे शुरू होती है। सुनिए। जवान रात के सीने पे दूधिया आंचल मचल रहा है किसी ख्वाब मरमरी की तरह। जवान रात के सीने पे दूधिया आंचल मचल रहा है किसी ख्वाब मरमरी की तरह। हसीन फूल, हसी पत्तियां, हसी शाखें लचक रही हैं किसी जिस्म नाज़नी की तरह। फिजा में घुल से गए हैं उफक के नर्म खुतूत, ज़मीं हसीन है ख्वाबों की सरज़मीं की तरह। तसव्वुरात की परछाइयां उभरती हैं कभी गुमान की सूरत, कभी यकीन की तरह। वो साए जिनके तले हम पनाह लेते थे, खड़े हैं आज भी साकित किसी अमी की तरह। तसव्वुरात की परछाइयां उभरती हैं, वो पेड़ जिनके तले हम पनाह लेते थे, खड़े हैं आज भी साकित किसी अमी की तरह। उन्हीं के साए में फिर आज दो धड़कते दिल खामोश होठों से कुछ कहने सुनने आए हैं। न जाने कितनी कशाकश से, कितनी काविश से ये सोते जागते लम्हे चुरा के लाए हैं।
न जाने कितनी कशाकश से, कितनी काविश से ये सोते जागते लम्हे चुरा के लाए हैं। यही फिजा थी, यही रुत, यही जमाना था। यहीं से हमने मोहब्बत की इब्तिदा की थी। धड़कते दिल से, लरसती हुई निगाहों से हुजूर गैब में नन्ही सी इल्तिजा की थी। तसव्वुरात की परछाइयां उभरती हैं कि आरज़ू के कबल खिल के फूल हो जाएं, दिलो नजर की दुआएं कबूल हो जाएं। तसव्वुरात की परछाइयां उभरती हैं, तुम आ रही हो जमाने की आंख से बचकर नजर झुकाए हुए, जिस्म जां चुराए हुए, खुद अपने कदमों की आहट से झेपती डरती, खुद अपने साए की जुम्बिश से खौफ खाए हुए। तसव्वुरात की परछाइयां उभरती हैं, रवां है छोटी सी कश्ती हवाओं के रुख पर, नदी के साज पे मल्लाह गीत गाता है। तुम्हारा जिस्म हर एक मौज के झकोले पर मेरी खुली हुई बाहों में झूल जाता है। तसव्वुरात की परछाइयां उभरती हैं, मैं फूल टांक रहा हूं तुम्हारे जूड़े में, तुम्हारी आंख मसर्रत से झुकती जाती है। न जाने आज मैं क्या बात कहने वाला हूं। जबान खुश्क है, आवाज रुकती जाती है। तसव्वुरात की परछाइयां उभरती हैं, मेरे गले में तुम्हारी गुदाज बाहें हैं, तुम्हारे होठों पे मेरे लबों के साए हैं। मुझे यकीन कि हम अब कभी न बिछड़ेंगे, तुम्हें गुमान के हम मिलके भी पराए हैं। तसव्वुरात की परछाइयां उभरती हैं, मेरे पलंग पे बिखरी हुई किताबों को अदाए इज्ज़ करम से उठा रही हो तुम। सुहाग रात जो ढोलक पे गाए जाते हैं, दबे सुरों में वही गीत गा रही हो तुम। तसव्वुरात की परछाइयां उभरती हैं, मेरे लम्हे, मेरे वो लम्हे कितने दिलकश थे, वो लम्हे कितने दिलकश थे, वो घड़ियां कितनी प्यारी थीं, वो सेहरे कितने नाजुक थे, वो लड़ियां कितनी प्यारी थीं। बस्ती की हर एक शादाब गली ख्वाबों का जजीरा थी गोया। हर मौज नफस, हर मौज नफस, हर मौज सबा नगमों का जखीरा थी गोया। नागाह लहकते खेतों से, नागाह लहकते खेतों से टापों की सदाएं आने लगीं, बारूद की बोझल बू लेकर पश्चिम से हवाएं आने लगीं, मगरिब के मुहज़्ज़ब मुल्कों से कुछ खाकी वर्दी पोश आए, इठलाते हुए मगरूर आए, लहराते हुए मदहोश आए, खामोश ज़मीं के सीनों में खेमों की तनाबें गड़ने लगीं, मक्खन से मुलायम राहों पर बूटों की खराशें पड़ने लगीं, फौजों के भयानक बैंड तले चरखों की सदाएं डूब गईं।
फौजों के भयानक बैंड तले चरखों की सदाएँ डूब गईं, जीपों की धुलकती धूल तले, जीपों की सुलगती धूल तले फूलों की कबाएँ डूब गईं, इजनास की कीमत गिरने लगी, इंसान की कीमत गिर इंसान की कीमत गिरने लगी, इजनास के भाव बढ़ने लगे, चौपाल की रौनक घटने लगी, भर्ती के दफातर बढ़ने लगे, बस्ती के सजीले शोक जबां बन बन के सिपाही जाने लगे, जिस राह से कम ही लौट सके उस राह पे राही जाने लगे। बस्ती के सजीले शोक जवां बन बन के सिपाही जाने लगे, जिस राह से कम ही लौट सके उस राह पे राही जाने लगे। इन जाने वाले दस्तों में गैरत भी गई, बरनाई भी, माओ के जवां बेटे भी गए, बहनों के चहीते भाई भी। बस्ती पे उदासी छाने लगी, मेलों की बहारें खत्म हुई, आमों की लचकती शाखों से फूलों की कतारें खत्म हुई, धूल उड़ने लगी खलियानों में, भूख उगने लगी मैं धूप उड़ने लगी मैदानों में, भूख उगने लगी खलियानों में, हर चीज दुकानों से उठकर रूपोश हुई तहखानों में। आज भी शायद हम उस दौर से गुजर रहे हैं जब चीजें रूपोश होती हुई हमें आँखों के सामने दिखाई दे रही हैं। ये जंग है जो कोरोना वायरस के साथ है। जंग कोई भी हो, कुछ ऐसे ही हालात लेकर के आती है। धूल उड़ने लगी बाजारों में, भूख उगने लगी खलियानों में, हर चीज दुकानों से उठकर रूपोश हुई तहखानों में, बदहाल घरों की बदहाली बढ़ते बढ़ते जंजाल बनी, महँगाई बढ़कर काल बनी, सारी बस्ती कंगाल बनी। चरवाहियाँ रास्ता भूल गईं, पनहालियाँ पनघट छोड़ गईं, कितनी ही कुंवारी अबलाएँ, कितनी ही कुंवारी अबलाएँ माँ बाप के चौखट छोड़ गईं। ये पूरा सब कुछ फ्लैशबैक में था। इसके बाद इस नज्म के अंदर SahirLudhianwi प्रेजेंट पर आते हैं, हाल पर आते हैं और ये कहते हैं कि आज फिर जंग के बादल छा रहे हैं और लगातार उस फ्लैशबैक को याद करते हुए ये बात समझाने की कोशिश करते हैं कि आज भी जंग वही कुछ देगी जो उसने पहले दिया था। गुज़िश्ता जंग में घर ही जले, मगर इस बार अजब नहीं कि ये तन्हाइयाँ भी जल जाएँ। गुज़िश्ता जंग में पैकर जले, मगर इस बार अजब नहीं कि ये परछाइयाँ भी जल जाएँ। ये नज्म इस पे खत्म होती है और मैं अपनी बात भी इसी नज्म की इन्हीं लाइनों के साथ खत्म करता हूँ। आपसे फिर मिलेंगे। जरूर याद रखिए कि एक बजे अशोक पांडे आपके साथ होंगे, तीन बजे रजा हैदर साहब आपके साथ होंगे और सैयदा साहिबा पांच बजे आपके साथ होंगी अलग अलग शायर और कवियों पर बात करने के लिए। Good bye.